बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारी चैनल नेचरल टिपस हिंदी में का इस मिट्टी के बरतन से भोजन में हानिकारक रसायनों का संचरण नहीं होता ये बरतन किसे भी हानिकारक तक्तों से मुक्त होते हैं मिट्टी के बरतन में पकाया गया खाना अधिक स्वादिष्ट होता है मिट्टी के बरतनों में धीमी गती से और सामान रूप से कर्मी फैलती है जिससे भोजन का प्राकृतिक स्वात बना रहता है मिट्टी के बर्तन में पकाने से भोजन में पोशर तत्यों की कमी नहीं होती धीमी गति से पकने के कारण विटमिन्स और खानी जो सुरक्षित रहते हैं मिट्टी के बर्तन में पकाने के लिए कम तेल की आविशक्ता होती है क्योंकि ये बर्तन नमी को परकरार रगते हैं इससे खाना स्वास्थ और कम कैलोरी वाला बनता है मिट्टी के बर्तनों में खाना पकाना भोजन को अधिक स्वास्थ बनाता है क्योंकि इसमें कोई रासाय में कोटिंग नहीं होती है मिट्टी के बर्तन परियावरण के लिए सुरक्षित होते हैं इनका निर्माण और उपयोग प्रकृतिक या अनुकूल होता है नए मिट्टी के बर्तनों को उपयोग करने से पहले ठीक से सीजन करना चाहिए ताकि ये लंबे समय तक तीके रहे किरिक न हो मिट्टी के बर्तन को साफ करने के लिए हलके डिटर्जेंट और मुलायम इसपंज का उपयोग करें कठोर रसायनों का उपयोग न करें क्योंकि ये मिट्टी को नुक्सान पहुचा सकते हैं मिट्टी के बर्तन में खाना धीमी आज़ पर पकाए ताकि ये टूटे नहीं स्वादर और स्वास्थ दोनों के लिए मिट्टी के बर्तन बहुत फाइदेमंद है गाइस मिट्टी के बर्तन खरीदते टाइम कुछ बातों का ध्यान रखें बर्तन उच्च बुडवत्ता की मिट्टी से बना हो इसमें कोई रासाइनिक या हानिकारक तक तो नहीं मिले हो बर्तनों में कोई दरार या कोई तूट फूट नहीं होनी चाहिए मिट्टी के बर्तन में उच्चित जरजरापन होना चाहिए जिससे ये खाना पकाने के दोरान तूटे ना, जरजरापन अधिक नहीं होना चाहिए, पतले बरतन जल्दी तूट जाते हैं और मोटे बरतन में खाना देर में पकता है, बरतन की सतह चिकनी और मुलायम होनी चाहिए, इससे कोई उभार या असमान तर नहीं होनी चाहिए, ज नया बरतन खरीदते समय उसमें मिठी की प्राकृति गंध आनी चाहिए अगर बरतन से किसी परकार की राशानिक गंध आ रही है तो राशानिक गंध आ रही है तो उसे ना खरीदें मिट्टी का बरतन खरीते समय विश्वस्मिय बिक्रिता ब्राउंड का चेन करें अच्छी गुर्वत्ता के बरतन सामानेता पारमपरिक कारीगरों द्वारा पनाई जाती है बरतन खरीतने के बाद इसे ठीक से सीजन कनना पहत्तो पूर्ड होता है और खाना पकाने के लिए तैयार हो जाता है सीजनिंग के लिए बरतन को पानी में भीगो कर रखें फिर हलका तेल लगा कर उच्छ समय तक रखें खाना पकाने के जरूरत के अनुसार बरतन चायान करें जैसे की तावा, कड़ाई, हानी आगे और भी क्यान वर्धक वेडियों पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़ें जुड़ने के लिए सब स्क्राइब करना आवश्यक है साथ में बेल आइकन को जरूर दबा दे वीडियो अपलोड होते ही नौटिफिकेशन आप तक पहुचता रहेगा थाइक्स पूर वाचिं